Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने foreign exchange rate चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे और उसमें एक नया टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है types of foreign exchange rate system, यानी कि कितने टाइप्स के गाइस फॉरेन एक्सचेंज सिस्टम है हमारे पास। तो गाइस उसे स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए फॉर न्यू मोर वीडियोस, और आपको यहाँ पर business, economics and accounts 11 12 की वीडियोस मिलेंगी। यस गाइस, सो आप अपने डाउट्स भी कहाँ पूछ सकते हो, मुझसे इंस्टाग्राम पर डायरेक्टली मैसेज कर सकते हो, मेरी आईडी है Tabita Massey. सो गाइस अब स्टार्ट करते हैं हम लोग अपनी पढ़ाई को। देखो हमारे पास foreign exchange rate सिस्टम कितने टाइप्स के हैं वो पढ़ने से पहले foreign exchange rate सिस्टम होता क्या है। देखो जब भी अगर मुझे बाहर से कोई सामान परचेज करना है, बाहर बोले तो सपोज करो अमेरिका से मुझे कोई सामान खरीदना है तो मैं रुपया लेके नहीं खरीद सकती, राइट, मुझे डॉलर चाहिए होंगे। सो हमारी करेंसी को एक्सचेंज किया जाता है विद द अदर करेंसी, तो हमें डॉलर में कन्वर्ट करने होते हैं, है ना, और उसी को हम foreign exchange rate कहते हैं, when one currency is exchange with the other currency. आज की डेट में क्या रेट चल रहा होगा, लगभग एक डॉलर पिचहत्तर रुपये के बराबर है, यानी कि हमें एक डॉलर के लिए पिचहत्तर रुपये देने होते हैं। अब ये रेट कौन डिसाइड करता है, that system is called the foreign exchange rate system, ठीक है। तो पहला जो गाइस सिस्टम था that is called fixed exchange rate system. ये बहुत इंपॉर्टेंट है guys cbse point of view से, क्योंकि इसमें एमसीक्यूज भी बनते हैं इस, इस टॉपिक में से। फिक्स्ड exchange rate सिस्टम क्या होता है, जैसा इसका नाम है गाइस फिक्स्ड, यानी कि exchange rate को फिक्स कर दिया। फिक्स कौन करता है, हमारी गवर्नमेंट फिक्स करती है। Where the fix exchange rate system is fixed by the government, हमारी गवर्नमेंट फिक्स करती है। अब गवर्नमेंट गाइस ऐसा क्यों करती है, क्यों फिक्स करती है, सो इसके पीछे रीजन है कि गवर्नमेंट ये रेट इसलिए फिक्स करती है ताकि स्टेबिलिटी बनी रहे, क्योंकि आपको पता है इस रेट में बहुत उतार चढ़ाव होते हैं, तो वो चाहती है कि जब हमें व्यापार करना हो, बिजनेस करना हो तो स्टेबिलिटी बनी रहे, इसलिए उसे फिक्स्ड exchange rate सिस्टम कहा जाता है और गवर्नमेंट इसे फिक्स कह देती है। इसका जो दूसरा नाम है उसे पेग्ड के नाम से जाना जाता है। पेग्ड मतलब फिक्स करना ही होता है, ठीक है, पेग मतलब अलग, पेग मतलब अपना मत निकाल लेना दूसरा वाला, ये पेग्ड मतलब फिक्स करना ही होता है, ठीक है। अब गाइज इस सिस्टम में काफ़ी सारी चीज़ें जो आपको जाननी चाहिए, जैसे कि फिक्स exchange rate सिस्टम में गवर्नमेंट को काफ़ी ज़्यादा मात्रा में या अमाउंट में फॉरेन करेंसी को अपने पास रखना होता है, ठीक है। हमारे देश की जो करेंसी होती है उसकी एक वैल्यू डिसाइड की जाती है with the external standard. External standard बोले तो किसी भी प्रीशियस मटेरियल लाइक हमारे देश का या किसी भी देश की असली वेल्थ क्या होती है गाइज, असली वेल्थ होती है गोल्ड, राइट। हमें पहले कहा क्या कहा जाता था इंडिया को, सोने की चिड़िया, इतना गोल्ड था हम लोगों के पास और वही हमारे देश की असली जायदाद थी। तो प्रीशियस मटेरियल यानी कि गोल्ड के टर्म में जब हम अपनी करेंसी को फिक्स कर देते हैं कि इतने रुपए इतने गोल्ड के बराबर हैं, तो उसे गाइस पैरिटी वैल्यू कहा जाता है। क्या कहा जाता है, पैरिटी वैल्यू। जब हम अपनी करेंसी को गोल्ड की करेंसी गोल्ड के साथ फिक्स करते हैं, इन टर्म्स ऑफ गोल्ड हम उसे वैल्यू करते हैं, तो उसे पैरिटी वैल्यू कहा जाता है। और ऐसा ही हमें करना होता है, हर एक देश करता है, अपनी करेंसी की वैल्यू किसी एक्सटर्नल स्टैंडर्ड के साथ फिक्स करता है, राइट। अब गाइस ये हम लोगों को करना होता है, जिसकी वजह से हमें अपने पास मेंटेन करके चलना पड़ता है क्या फॉरेन एक्सचेंज काफ़ी मात्रा में, ताकि हमारे पास जो स्टेबिलिटी हम चाहते हैं इस सिस्टम में वो बनी रहे, फॉरेन के साथ हम डील करते रहे, ठीक है। तो या, ये चीज़ आपको समझ आई। तो यहाँ पर यानी कि हमें जो भी है यानी कि उतार चढ़ाव बहुत कम होते हैं क्योंकि गवर्नमेंट सब कुछ डिसाइड करती है। सेकेंड जो होता है ये इसका जस्ट अपोजिट है, फिक्स की जगह है flexible exchange rate system. Flexible exchange rate system बोले तो फ्लेक्सिबल है, it is not decide by the government, बल्कि ये कौन डिसाइड करते हैं, मार्केट के फोर्सेस। मार्केट के फोर्स कौन कौन से होते हैं, दो फोर्स होते हैं, डिमांड एंड सप्लाई। तो जो भी exchange rate होगा is determined by the market demand and market supply. भाई डिमांड ज़्यादा होगी तो प्राइसेस ज़्यादा होंगे, डिमांड कम हो जाएगी तो प्राइसेस भी कम हो जाएंगे, ठीक है। तो मार्केट की डिमांड एंड सप्लाई डिसाइड करती है कि हमारा exchange rate का क्या रेट होने वाला है, और इसको किस नाम से जाना जाता है, फ्लोटिंग exchange rate सिस्टम के नाम से। तो गाइस इस पर एमसीक्यू आ जाते हैं कि फ्लेक्सिबल को किस नाम से जाना जाता है, फ्लोटिंग exchange rate के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसमें गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं रहता। थर्ड जो है guys manage exchange rate system. Manage जो है वो फिक्स्ड एंड फ्लेक्सिबल का कॉम्बिनेशन है, हाइब्रिड है, फ्लेक्सिबल एंड फिक्स का दोनों का मिक्सचर है। मैनेज को मैनेज exchange rate सिस्टम में एक लिमिट तक मार्केट पर छोड़ दिया जाता है, यानी कि मार्केट के forces, demand and supply, and उसके बाद हमारे यहाँ का सेंट्रल बैंक जो है, आपको पता है इंडिया का सेंट्रल बैंक कौन है, RBI, reserve bank of India, वो इंटरवेंशन करता है by supplying the foreign exchange. तो अब एक लिमिट तक तो मार्केट पर छोड़ दिया कि भैया इंडिया का पैसा इतना, इंडिया के रुपए की कीमत इतनी हो रही है, ये सब। लेकिन जब हमें लगता है कि नहीं हमारे पैसे की कीमत बहुत गिर रही है, तो क्या होता है, आरबीआई इंटरवेंशन करता है और वो वहाँ पर आके फिर डॉलर को सप्लाई करेगा ताकि हमारे पैसे की कीमत जो है वो मजबूत हो जाए। इसकी सप्लाई बढ़ जाएगी तो इसकी डिमांड क्या होगी, उतनी नहीं रहेगी, तो हमारे पैसे की कीमत बढ़ जाएगी। तो एक टाइम के बाद आके आरबीआई इंटरवेंशन करता है। तो आरबीआई अपने पास जो है फॉरेन एक्सचेंज काफ़ी मेंटेन करके चलता है ताकि वो मार्केट में थोड़ी स्टेबिलिटी बना के रखे, और इसको हम डर्टी फ्लोटिंग के नाम से भी जानते हैं, डर्टी फ्लोटिंग के नाम से। ये याद रखने हैं गाइस, नाम आपको वन मार्क के क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं, डर्टी फ्लोटिंग के नाम से मैनेज को जानते हैं। तो गाइस हमारे पास total three types of foreign exchange rate system है। First one is fixed, flexible and then manage, और जो कि बहुत ईजी अपने नाम से ही झलकते हैं कि उसके अंदर क्या बात लिखी हुई है। आई होप आप लोगों को ये चीज़ समझ आई होगी, और अगर समझ आई है तो बहुत सिंपल सा एक काम करना है, आपको लाइक करना है, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है, और अपने डाउट आप मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। Thank you.